the fastest way to build muscle and lose fat at the same time friends अभी बहुत साही लोग जिम में जाते हैं body बनाने के लिए अच्छी फिजीक बनाने के लिए लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि अपना fat को lose करना चाते हैं और साथ में अपना muscle भी build करना चाते हैं क्योंकि ऐसे बहुत साही लोग है जिनके stomach area में बहुत ज़दा fat होता है तो फिर वो लोग उसको lose करना चाते हैं ताकि उनकी body बहुत ज़दा aesthetic लगे और बहुत साही लोग को लीन फिजीक बनाने का भी शौक होता है अब लीन फिजीक कब अच्छी लगती जब आपके six-pack abs लिखते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको calorie deficit में जाना पड़ेगा अगर जो आप लोग calorie deficit में नहीं जाओगे न तो आप लोग देखो workout करते रहो जो भी आप अपनी activity करते हो आपको result नहीं दिखीगा क्योंकि हमारा weight drop या fat loss तभी होता है जब हम लोग calorie deficit में जाते हैं अब calorie deficit क्या मतलब होता है कि जितनी भी calories आपकी body को daily required होती है उससे कम आपको calorie का consumption करना होता है तब आपकी body क्या करती है जो भी आपका stored fat है उसको tap करती है उसको use करना start कर देती है in the form of energy अगर जो आप लोग पेट भरके खाना वाना खा रहे हो fast food खा रहे हो junk food खा रहे हो तो वो जो आपका fat है उसका utilization करने का आपके body को chance ही नहीं मिलेगा तो आप लोग workout करते रहोगे आपको result दिखेगा नी जिसके वैसे आप लोग demotivate हो जाओगे तो सबसे पहला rule यह है कि आपको calorie deficit में जाना पड़ेगा अब calorie deficit कितना जाना है देखो आप लोग जल्दी से जल्दी अपना weight drop करने की या fat loss करने की कोशिश ना करें इससे यह हो सकता है बहुत लोगों कि की body में बहुत ज़दा weakness हो जाती है तो मैं आपको recommend करूँगा कि आप लोग daily का 200 से 300 calorie का deficit create करें अब इसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो आप लोग cardio को include कर सकते हो देखो cardio क्या करेगा तो उस टाइम पर भी आपकी body fat को use करती है for energy अगर जो आप लोग workout करते हो न तो उस टाइम पर जो हमारा primary source of energy होता है वो carbohydrate होता है लेकिन अगर जो हम लोग काडियो करते हैं walking करते हैं running करते हैं या फी jogging करते हैं तो उस टाइम पर जो भी energy के लिए हमारी body use करती है न वो fat को use करती है अब जो next point है कि आप लोग बाहर का junk food और processed food को खाना बन करो और घर में भी जो आप खाना खाते हो न वहां पर भी oil की मात्रा को कम रखो देखो एक tablespoon oil में बहुत ज़्यादा calorie होती हम लोग समझते हैं कि एक tablespoon oil से क्या फरक पड़ता है लेकिन यह मैं आपको कहने के लिए बोल रहा है ऐसा नहीं कि बिल्कुल आपको completely oil खाना ही नहीं है अब थोड़ा बहुत oil को रख सकते हो लेकिन थोड़ा quantity को ध्यान में रखते हुए और fast food और processed food तो बिल्कुल बेकार होते हैं वहां पे तो देखो में क्या होता है ना उसका thermic effect बहुत जादा होता है अब thermic effect से क्या होता है कि ना जो भी protein आप लोग लेते हो उसको digest करने के लिए कितनी energy कि या कितनी calories आपकी body utilize करती है ना उसको हम लोग thermic effect बोलते है और protein का thermic effect बहुत जादा होता है as compared to carbohydrate and fat अभी बहुत सारे लोग को यह लगता है ना कि protein के वर muscle build करने के लिए useful होता है तो friends मैं आपको बता देना चाहता है कि fat loss में भी protein का बहुत ही important role है क्योंकि ना मैं भी एक time पर बहुत जादा overweight था मैंने भी अपना weight loss किया अपना fat loss बहुत जादा किया है तो मुझको पता है कि protein बहुत जादा help करता है अब पनी दाल, chicken, fish, egg, meat यह बहुत सारे food है इसके अलावा आप लोग वे protein का भी सहरा ले सकते हो यह सब चीज को मिला के आप लोग daily की protein requirement को complete करें अब रोजाना आपको कितना protein लेना चाहिए आपको daily 1.5 से 2 gram per kg of your body weight protein लेना चाहिए और एक चीज जो most important है कि आप लोग अपने body क को जरूर track करते रहो कि मेरे body में क्या changes हो रहा है और बहुत सारे लोग क्या करते। केवल जीम जाते हैं, workout करते हैं और अपने body को analyze नहीं करते हैं, क्या मेरे body में फरक भी पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है कि केवल हम लोग gym में जाके अपना weight कर रहे हैं या cardio कर रहे ह बहुत साहे लोग को इसे देखता हूँ, जो लोग ऐसा करते हैं, और बाद में वोग पूरी तरह केसे अपने डाइटिंग, वैटिंग सब कुछ छोड़ देते हैं, वोग बोलते कि भाड में जाए, हम लोग अपना सिंपल जिम करेंगे, हमको नहीं चाहिए, ऐस्थेटिक फ जो भी आपने फैट लूस किया होगा ना, इतने मेहनों में वो सभी से फिर से रिगेन हो जाएगा, इसलिए हमको वर्काउट रेगुलर करना होता है, अब इसके बाद आप लोग जो भी एक्सेस करते हो ना, वहाँ पर आप लोग माइंड मिसल कनेक्शन के साथ करें, और बहुत साथ हैं, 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 बहुत साथ ह हो जाएंगे तो इसलिए आपको वर्काउट भी करना है साथ में काडियो भी करना है अब रोजाना आपको कितना काडियो करना है आप लोग 30 मिनट से लेके 45 मिनट रोजाना काडियो करें और फ्रेंट्स ज्यादा ना हाई इंटेंसिटी से काडियो ना करें, क्योंकि बहुत सारे research में पाया गया कि जब आप workout करने के बाद बहुत देर तक high intensity cardio करते हो ना, तो आपके थोड़े muscle loss होने के chances होते हैं, तो आप लोग रोजाना एक नियम बनाए, 30-45 minutes cardio करें walking करो आप लोग, थोड़ा incline जाते हैं, देखो friends, मैं आपको बोलना चाता हूँ, अगर आप लोग beginner होना, तो maximum to maximum 60 minutes में आपका workout पुरा wrap हो जाना चाहिए और अगर जो आप लोग के body में बहुत ज़्यादा fat है, तो आप लोग 45 minutes workout करें, और फिर उसके बाद आप लोग थोड़ा आदा गंठा आप लोग काडियो करें, इससे क्या होता है न, देखो friends, यह मैं अपनी mistake से बता रहा हूँ, क्या होता है, कभी-कभी हम लोग बहुत ज़्यादा जोश में वर्काउट कर लेते हैं उस टाइम पे हमको feeling नहीं होता, नेकि पर आपको patients भी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत साही लोग क्या करते हैं, दस दिन काडियो करते हैं, उनको result दिखता नहीं है, तो फिर उन लोग बोलते हैं काडियो वाडियो हम लोग नहीं करेंगे, उन लोग